भारत ने कुरोना के मामलों में अब रिकॉर्ड तोड़ दिया है पिश्चे 24 गंटे में कुरोना के 116,390 केस सामने आए हैं ये बुद्वार की तुलना में 56.5 पीज़ जादा है इसे में देश में अब तक कुरोना के 3 करोर से जादा केस सामने आ चुके हैं भारत में सबसे जादा केस महराश्रों से सामने आए जहां पर 36,265 मरीज मिले हैं जबकि बंगाल में 15,421 मामले सामने आए हैं और डिली में 15,97 तो तमिलादू में 6,900 से जादा मामले मिले हैं केरल में चार हजार से ज़्यादा मामले आए हैं ऐसे में देश में कुल मिला कर अब केस जो है 65.97 पीज़ी केस इनी पांच राज्यों से मिले हैं जब से ज़्यादा चिंताजनक बात ये है कि इस बार कुरोना की चपेट में स्वास्ते कर्मियों का आकड़ा बढ़ता जा रहा है देश भर में अब तक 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 तक्रीबन एक हजार से ज़्यादा डॉक्टर्स और स्वास्ते कर्मी कुरोना की चपेट में आचुके हैं राज्यवर अलग आक्रूप नज़र डाले तो बिहार में 300 से जादा डॉक्टर और स्वास्ते कर्मी कुरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और सबसे जादा मामले पट्ना से NMCH और गया में ANMCH से मिले हैं इस बीच बिहार के सभी सिक्षन संस्तान ततकाल प्रभाव से पूरी तरीके से बंद कर दिये गए हैं चार जौनवरी की बैठक में नौवी से बारवी तक की कक्षा पचास फीज़ी उपस्तिती के साथ खूलने का निर्देश दिया गया था लेकिन कोरोना वाइरस के मामलों में व्रद्धी की वज़ा से गुरुवार को ततकाल प्रभाव से सभी सिक्षन संसान स्कूल कॉलेज कोचिंग संसान सभी को बंद कर दिया गया था इसके अलावा कोविट के लगाता बढ़ते संक्रमन के चलते सुप्रीम कोट में भी अब सिर्फ वर्चूल ही सुनवाई होगी जस्टिस अदालत कक्ष के बजाए अपने आवास से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से ही सुनवाई के लिए शामिल होंगे सिर्फ बहुत जरूरी मामले नए मामले जमानत वाले मामले स्टे से जुड़े मामले नजरबंदी या बंदी प्रत्यक्षिक करण या और मामले जो होंगे उनमें सुनवाई के लिए आना पड़ेगा लेकिन अब बाकी की सारे सुनवाई वर्चूल तरीके से ही की की